नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का News India पर। मैं हूं आपके साथ नीतू गुप्ता। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की अहम खबर के साथ। महाभारत में द्रोणाचार्य और शक्तिमान में किल्विश का किरदार निभाने सहित अनेकों टीवी सीरियलों और फिल्मों में अपने अभिनय के माध्यम से दर्शकों का मनोरंजन करने वाले अभिनेता surendra pal नोएडा में News India चैनल के स्टूडियो आए, जहां News India की एमडी दीक्षा शर्मा ने उनका बुके भेंट कर स्वागत किया। इस अवसर पर News India के वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद रहे। इसके साथ ही अभिनेता surendra pal से खास बातचीत की News India के head of special affairs Prashant Sharma ने। surendra pal ने mahabharat serial से जुड़ी कुछ खास यादें हमसे साझा की हैं।
News India के नोएडा ऑफिस में आज आए हैं महाभारत के द्रोणाचार्य, शक्तिमान के किल्विश और देवों के देव महादेव के दक्ष प्रजापति। बहुत बहुत स्वागत है surendra pal जी News India में। कैसा लगा News India आकर, क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो News India 24/7 के सभी दर्शकों को आचार्य द्रोण का प्रणाम स्वीकार हो। बहुत खुशी हो रही है आज इस News India के चैनल पर आकर और आपके सामने बैठकर आपसे चर्चा करते हुए, आपसे बातचीत करते हुए बहुत खुशी हो रही है मुझे। और, अ, ये चैनल वैसे भी मेरा पसंदीदा चैनल है क्योंकि इसको मैं काफ़ी फॉलो वगैरह करता रहता हूँ और, अ, कई बार मैं इनकी डिबेट में भी, बॉम्बे से भी टेलीकास्ट जब होती थी तो इनकी टेलीकास्ट में भी आया हूँ, कई बार डिबेट में भी पार्टिसिपेट किया है और, अ, अच्छा लग रहा है बहुत, अ, चैनल में आके भी अच्छा लग रहा है और काफ़ी बड़े स्पेस में इस, अ, News India को आपने बना के रखा हुआ है और इसकी गरिमा और गौरव दोनों चीज़ बरकरार है।
News India आप आए हैं और लोगों ने आपको हमेशा टीवी पे देखा है। 33 साल पहले महाभारत आई थी, तो कुछ उसके ऐसे किस्से आचार्य द्रोण से लोग सुनना चाहेंगे जो लोगों ने महसूस नहीं किया लेकिन आचार्य द्रोण ने महसूस किया।
बिल्कुल सही कहा आपने। करीब 32 साल पहले मैंने महाभारत में बी आर चोपड़ा साहब की जो महाभारत थी उसमें द्रोणाचार्य का रोल किया था और, अ, बहुत सारी यादें हैं उससे जुड़ी हुई और बड़ी अच्छी और प्यारी यादें हैं। पहली तो यही था कि, अ, जो उसमें कलाकारों का चयन हुआ था, हमारे जो कास्टिंग डायरेक्टर थे गूफी पेंटल जी, जिन्होंने मामा शकुनी का रोल किया था, उन्होंने एक तो कास्टिंग बहुत अच्छी की थी इस शो की जिसे हिंदुस्तान ने के हर नागरिक ने उसे पसंद किया, उन कैरेक्टर्स को पसंद किया, चाहे वो भीष्म पितामह का रोल हो या नितेश भारद्वाज का कृष्ण का रोल हो या अर्जुन हो या दुर्योधन हो या कर्ण हो, कोई भी रोल हो, हर रोल लोगों के दिलो दिमाग पे छाया रहा। और बहुत कम धारावाहिक होते हैं जिनकी कास्टिंग बहुत अच्छी की जाती है। और मैं यही कहूँगा कि महाभारत की जो थी कास्टिंग बहुत अच्छी हुई थी और उसका श्रेय मैं गूफी पेंटल साहब को देना चाहता हूँ और हमारे बड़े चोपड़ा साहब, बी आर चोपड़ा साहब और रवि जी ने जिस खूबसूरती से उस महाभारत के कई पहलू जो उन्होंने ऐड किए थे, जैसे फॉर एग्जांपल ले लीजिए, मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि उसमें आ, समय को वो लेकर आए थे, जो कहानी का नरेशन देता था कि क्या-क्या हुआ है, क्या-क्या होना है, क्या-क्या हो रहा है, सबकी मनोदशा क्या है, अगर ऐसा हो गया है तो सब लोगों की हालत क्या है, और किसी को दिख नहीं रहा था, लेकिन समय एक ऐसा था जिसको सब कुछ दिख रहा था। तो एक समय का जो इंट्रोडक्शन किया था वो उस महाभारत में एक यूनिक चीज़ थी। दूसरी उसमें यूनिक चीज़ थी कि उसको बड़े ही भव्य रूप से शूट किया गया था। उसके लिए हम लोग जयपुर में एक ऐसी लोकेशन ढूंढी थी, डेजर्टेड लुक जो था, जहाँ पे अब कहाँ जहाँ भी इतना ज़्यादा हर जगह मॉडर्नाइजेशन हो गया है कि पीछे वायर दिख जाते हैं, बिल्डिंग दिख जाती हैं, घर दिख जाते हैं। अब इनको हर चीज़ को छुपाना था, पीछे बिल्डिंग ना दिखे, घर ना दिखे, वायर ना दिखे। तो इसके लिए उन्होंने जयपुर में बड़ी एक अनोखी लोकेशन भी ढूंढी थी, कुरुक्षेत्र का मैदान भी ढूंढा इन्होंने। और रवि चोपड़ा साहब ने उसकी मेकिंग में कोई कमी नहीं रखी मेरे हिसाब से महाभारत की। और द्रोणाचार्य का जो कैरेक्टर जो मुझे मिला था उस वक्त, मैं नया नया इंडस्ट्री में आया था और मैं हीरो के रोल के लिए ट्राई कर रहा था और मेरी एक फ़िल्म भी रिलीज़ हुई थी, ईंट का जवाब पत्थर, जिसमें नीता मेहता हीरोइन थी। I was a hero in the film. Second film मेरी आई थी आ, शबाना आज़मी जी के साथ, शमा, जिसमें मैं निगेटिव हीरो था। कादर खान साहब ने वो फिल्म बनाई। दो फिल्में आ चुकी थी बतौर हीरो। और महाभारत में मुझे एक गुरु की भूमिका मिली थी। पहले तो मैंने उसको राही साहब से, बी आर चोपड़ा साहब को कह दिया था कि मैं ये बूढ़े की भूमिका नहीं निभाऊंगा, लेकिन जब डॉक्टर राही मासूम रज़ा ने मुझे समझाया और एक्सप्लेन किया इस भूमिका के बारे में कि वो आर्मी का जनरल था और उसकी पूरी पूरी की पूरी आर्मी उसके हाथ में थी, वो चाहता दस अर्जुन बना सकता था, वो चाहता था दस दुर्योधन को थप्पड़ मार के बैठा सकता था। He is a very powerful man और इस भूमिका के लिए हमें एक ऐसा आदमी की तलाश है, एक ऐसे कैरेक्टर की तलाश है जो अर्जुन, दुर्योधन, कर्ण को डोमिनेट कर सके, और वो मुझे आप में दिख रहा है, इसलिए मैं चाहूँगा कि वो भूमिका आप करें। उसके बाद फिर तो सब कुछ इतिहास है, दर्शकों ने देखा, पसंद किया, सराहा, उसके लिए दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार भी करूँगा। और इस तरह से महाभारत की शुरुआत हुई थी।
ये तो हुई महाभारत की बात, लेकिन उसके बाद लगातार सफ़र चलता गया, कभी किल्विश, कभी दक्ष प्रजापति, कभी कोई सीरियल, कभी फिल्म, लेकिन ऐसा कौन सा रोल था जो आपके दिल को छू गया और आज भी याद है? क्यों गुरु द्रोणाचार्य और ये सारे रोल लोगों को तो सदा याद रहे, आपके खुद का पसंदीदा रोल कौन सा?
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। करीब मैंने अभी तक टेलीविज़न में इस बत्तीस साल की अपनी यात्रा में करीब दस हज़ार एपिसोड किए हैं। दस हज़ार दस हज़ार एपिसोड भी अपने आप में एक रिकॉर्ड कायम करते हैं। मैं शायद इस बत्तीस साल के पीरियड में मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे कभी समय नहीं मिला कि मैं बच्चों को उनके कॉलेज में जाके उनको अटेंड कर सकूं या उनकी ओपन ओपन हाउस अटेंड कर सकूं। मैं इतना व्यस्त रहता था सारे टाइम, और एक धारावाहिक मेरा शुरू होता था, दूसरा शुरू हो जाता था, तीसरा शुरू हो जाता। इस तरह करके मैंने भी टेलीविज़न के अंदर एक इतिहास बनाया कि बैक टू बैक मेरे बारह शो आते थे, twelve shows at a time. पांच दूरदर्शन पे आते थे, तीन सोनी पे आते थे, दो स्टार प्लस पे आते थे। हर चैनल, आप चैनल कोई खोलेंगे तो उसमें मेरा एक एपिसोड चलता रहता था। That is how I started working. और मैं प्रोड्यूसरों को ये भी मना करता था कि मेरे पास समय का अभाव है, मैं इतना काम नहीं कर सकता। लेकिन हर आदमी यही मेरे पास एक स्टोरी लेके आता है कि आप मेरा शो छोड़ नहीं सकते हैं, आपको मेरा शो करना ही पड़ेगा।
<coughs> लोगों के साथ इस तरह के रिश्ते बने हुए थे कि हम भी नहीं मना करते थे और इस तरह मैं काम करता चला गया। और जितने भी हिंदुस्तान में bigger than life, larger than life वाले रोल जो थे, वो सब मेरी झोली में आके गिरते थे। चाहे वो चंद्रकांता हो, जी हॉरर शो हो, शक्तिमान का किल्विश हो, पृथ्वीराज चौहान हो, महाराणा प्रताप हो, सूर्यपुत्र कर्ण हो, शगुन हो, कोई भी बड़ा धारावाहिक, जितने बड़े धारावाहिक बने हैं अभी तक, उनमें करीब करीब सभी मुझे काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। और सौभाग्य प्राप्त इसलिए हुआ मुझे कि दर्शकों का प्यार मुझे बहुत अधिक मिला। उन्होंने मुझे कभी नेगलेक्ट नहीं किया, उन्होंने कभी मुझे नहीं दुत्कारा और मैंने कभी अपनी जनता को नहीं दुत्कारा। तो
लेकिन इनमें सबसे पसंदीदा रोल कौन सा रहा?
वही, उसी पे मैं आ रहा हूँ। इन दिनों मेरा एक शो चल रहा है, स्टार भारत के ऊपर संडे के दिन आता है, देवों का देव महादेव, जिसमें मैंने बहुत ही एक चुनौतीपूर्ण भूमिका की, प्रजापति दक्ष की, जो सती के पिता बनते हैं और उनकी लड़ाई महादेव से हमेशा होती है। वो महादेव को लाइक नहीं करते, क्योंकि दक्ष, बहुत कम लोग जानते हैं कि दक्ष जो थे वो ब्रह्मा जी के पुत्र थे और ब्रह्मा जी जो हैं जिन्होंने पूरे संसार की रचना की है। अगर दक्ष नहीं होता तो पूरे समाज को वो नियमबद्ध कोई नहीं कर सकता था। दक्ष अगर नहीं होता तो शायद हम खाने पीने की जो वस्तुएं हैं, अनाज है, इन सब का वो नहीं कर सकता। तो हर चीज़ को क्रिएट करने वाला, इस संसार की रचना करने वाला ही दक्ष था। बहुत स्ट्रांग कैरेक्टर था और अपनी बेटी को बहुत प्यार करता था, सती को बहुत प्यार करता था और हर खुशी वो सती के लिए लिखता था। और यहाँ तक कि कहता था वो अपने सभी लोगों से कि मैं अपनी बेटी का भाग्य मैं स्वयं लिखूंगा, मैं लिखूंगा, मैं। <coughs> और इसलिए कहते हैं कि बहुत ज़्यादा अहंकार भी इंसान को नहीं करना चाहिए, क्योंकि अहंकार तो दक्ष का भी नहीं चला था और उसको भी कहीं ना कहीं से इस बात का एहसास हो गया था कि मैं बेटी का भाग्य मैं स्वयं नहीं लिख सकता हूँ। तो वो रोल जो था जिसमें इतने सारे शेड थे, कि एक पिता जो अपनी बेटी को बहुत प्यार करता है, एक एक फादर इन लॉ जो महादेव को नहीं पसंद करता है, विष्णु जी का भक्त है, विष्णु उसके परम इष्ट है, भगवान है, उनसे के आगे वो किसी की सुनता नहीं है। तो इतने सारे वेरिएशन उस रोल के अंदर थे, इतने सारे वेरिएशन। और दक्ष कम से कम मैं ये कहूँगा कि हिंदुस्तान में लोगों ने पचासियों बार देखा होगा, कम से कम मेरे हिसाब से करीब बीस बार महा जय गणेश बन चुका है। गणेश जी के ऊपर बहुत सारे धारावाहिक बन चुके हैं, महादेव जी के ऊपर बन चुके हैं। दक्ष हर जगह दक्ष है, जहाँ भी सती और पार्वती आएंगे वहाँ दक्ष है ही। लेकिन मैं ये कहूँगा कि हिंदुस्तान में अगर दक्ष को कोई पहचान मिली है तो वो देवों का देव महादेव से ही मिली है। इतनी दमदार भूमिका को निभाने का मुझे जो श्रेय मिला है वो अनबिलीवेबल है, और वो मेरी एक, मेरे जीवन की एक यादगार भूमिका बनकर रह गई है।
ये तो हुई आपकी यादगार भूमिका। अब बात करें आने वाले समय की, तो ऐसे कौन से रोल हैं जिसमें आप दिखेंगे और लोगों का मनोरंजन करते नजर आएंगे?
आ, प्रशांत जी, मैं आ, अपने दर्शकों को ये भी बताना चाहता हूँ कि अभी दो ढाई साल से कोरोना का बहुत बुरा कहर चला है और उस कहर में आ, आप सभी लोग जानते हैं कि कोई नया धारावाहिक बना नहीं है और आ, हम सभी लोग घर में बैठे रहे हैं। और आ, अब देखिए, अभी भूमिकाएं आनी शुरू हुई हैं, अभी नए नए रोल आने शुरू हुए हैं। मैं अपने दर्शकों को ये तो वादा नहीं कर सकता हूँ कि अब मेरी कौन सी भूमिका जो है यादगार भूमिका है। यादगार भूमिकाएं वो होती हैं जो हम कर चुके हैं और जिसे दर्शकों ने सराहा है और <coughs> दर्शकों ने जिसे पसंद किया है, उसे आप कह सकते हैं यादगार भूमिका। लेकिन अभी कोई ऐसी यादगार भूमिका नहीं है। जैसे मेरे और शो चल रहे हैं, मेरी डोली मेरे अंगना MX Player के ऊपर चल रहा है, अभी मेरा एक नया शो स्टार प्लस पे जाने वाला है, let's see कब जाता है, कब उसका वो फाइनल होता है। आ, अभी ये कहना बहुत जल्दी होगा मेरे लिए कि कौन सी ऐसी भूमिका है जिसे दर्शक फिर से पसंद करेंगे।
जी, लेकिन दर्शकों के लिए, News India के लिए एक कोई ऐसा डायलॉग जो आपके दिल को बड़ा भाता हो, चाहे वो द्रोणाचार्य का हो या किल्विष का हो।
हाँ, किल्विष का तो यही है, अंधेरा कायम रहे हमेशा, शक्तिमान आज तक तुमने मेरा चेहरा नहीं देखा है, आज मैं तुम्हें अपना असली चेहरा दिखाता हूं।
और ये 45 एपिसोड के बाद शक्तिमान में किल्विश ने अपना पूरा चेहरा दिखाया था, जिसे दर्शकों ने बहुत पसंद किया था, बहुत उसके लिए आभार। आ, एक डायलॉग आपको सुना देता हूँ मैं महाभारत का, बत्तीस साल पुराना, लोगों को याद ताज़ा हो जाएगी महाभारत के। ये उस वक्त का है कि जब रणभूमि में आचार्य द्रोण खड़े हैं और दुर्योधन खड़े हैं, तब दुर्योधन कहता है आचार्य द्रोण से कि आप हमारे प्रधान सेनापति हैं, लेकिन आप युद्ध पांडवों के पक्ष में कह रहे हैं, करते हैं। तब आचार्य द्रोण कहते हैं, अपनी नात की आंच धीमी करो दुर्योधन, ये मत भूलो कि तुम आचार्य द्रोण से बात कर रहे हो, उन, उन असहाय पांडव पुत्रों से नहीं। मैं तुम्हारे एक एक शब्द का उत्तर अपने बाणों से दे सकता हूं। रणभूमि और क्रीड़ा भवन में अंतर करना सीखो। युद्ध हमारे पक्ष में है, किंतु युद्ध का परिणाम हमारे पक्ष में नहीं है। अर्जुन को युद्ध भूमि से दूर हटा दो, मैं युधिष्ठिर को बंदी बनाकर तुम्हें सौंप दूंगा। हां, कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूंगा, कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूंगा।
कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूंगा। और किल्विश ने आज अपना चेहरा News India पे भी दर्शकों को दिखाया और अपने अनुभवों को बांटा।